एक और वीडियो लेके हाजरा चैनल रितेश लखी अनप्लाग देविच ते आज मैं थोड़ी जी इनफॉर्मल जी गालबाद करना चांदा है क्योंकि वीकेंड दा समाए संडे दा दिन है ते वीकेंड दे मौके ते वी जे गम बीर ते तप्थाने नाल पर पूर ते ना किता जावे ते गलबा जेड़ी भी किती जावे ओदे नाल कोई ना कोई जानकारी देविच वादा या कोई द्रिष्टिकोंड देवे या नजरीय देविच कुछ बदला आ सके तो ऐसे ते चैनल भी शुरू किता गया ते वीडियो भी मैं बना रहे हैं अल्मोस्ट ड एजडी दे वीडियो सी काफी बहुत ही संजीदा मुद्दा सी इंट्रिव्यू भी सी बल्वान सी खेडा साब दा एडिटिंग कर देया हुआ ते कल पूरा दिन में ट्रेवल कर रहा सा एडिटिंग दा मौका बहुत लेट लगा मैंनू इस कारणे वीडियो भी तकरीबन ओने 11 वजे दे आसपास अपलोड होया जो की काफी देर सी सो बहुत से लोग उस वक तक शायद पारदे भी जागने रहे हुंदे सो इस करके थोड़ जाड़ डिले होया उदेली मैं खेमादा भी आचक है कि डिले नहीं होना चाहिदा सी लेकिन वीकेंड दे उते संडे दे है वो continue रहनी चाहिदी है कोई कारण होन ना वीडियो पान दे ता समझ विच आंदे ने लेकिन संडे दो भी एक वीडियो पैना मने लादा मुनासिब है ते मैं पा सकता है उसनों पाना चाहिद है तिहां यदा सुरूप थोड़ा वखरा होवे डिफरेंट नेचर होवे उ पowania विडियो लेकिन दे स्यासी मनचा दे उत्ते जन तक पदर दे अई गल्न बाता बंदियाने कि मैं बाद बतंगड़ बन जांता है राइपाहाड बनाता जानता है कि मैं फिर गल्न बाता शूरू होन दियों लेकिन उस्तु बाद फिर मामले तुर पेंदेने पुलंदा खुल जाना ते फिर मामले गाहँ किने किने सालां तक तुर दे रएंदेने तो अजिहाई एक बहुत एक वक्रे किसंदा केस ना थोड़े सामने थोड़े नजर करन लगा है तो आज मैं गाल करांगा एक ऐसा केस जिस विच की मैं वी इनवार्ड सी एक ऐसा केस जिस विच की एक बहुत ही वड़े अकाली आगू सदार सिमरंजी सिंग मान जिना होते कि तकरीबन ऐसी तो वाद मुकदमे वाखवा किसं दे दर्ज होयेने ते तकरीबन सत्र होच से तो फ़ाश पास जीड़े मुकदमे विच ऑफ और बड़यात नू बड़िकीटा गया है उननों ते कोई वी जड़ा मुकदमा है कोई वी जड़ा लजाम है वो कदी भी स्थापत नहीं हो पाए तो तक्रीबन पिछले तेन धाक्या तो वाद तो ऐसा समाई जदो कि सिम्मरजी सिंग मान सेडीशन दे चार्जेदा सामना कर रहे है गिने लेकिन साल 2018 सितंबर साल 2018 दे विच उना दे खिलाब फतेगड साब दी अदालत दे विच एक मुकदमा गिरिया उस दे विच उना नों उबाहिजत बरी किता गया ते ओ मुकदमा इस वस्ते गिरिया वी उस विच इक पत्रकार जड़ा सी वो हॉस्टाहिल टर्न कर गया यानि कि अपनी गवाही तो जड़े बयान दखाए गए उना दे विच दस्या कैसी वो मेरे वलों दस्या की रूप रेखा सी लेकिन हरानी दी काल सी वी मेरे दित्ते गए एक बयान तो एक कथत बयान सी जो कि मेरे सामदाल मेरा बयान नहीं सी क्योंकि ए मुकदमा बारा साल चल लिया दो हुजार चेद इस तो मैं मुनकर्द हो नहीं सब्सक्राइब कर दो कि अपने जड़े बयान है उपर दवारा पढ़ लो क्योंकि हुन थो नू क्रॉस एक्जामिन किता जाना है क्रॉस एक्जामिन मैंनू स्टेट दे वकील ने भी करना सी या सिमर्जी सिंगमान होना दे बचापाक दे वकील ने भी करना सी लेकिन वो जड़े बयान सान हो मेरे नहीं सान मैं वो बयान कर दे दित्ते नहीं सान नहीं होना दे मेरे कोई हस्ताकर सान लेकिन एवी फैक्ट है विए दालत देवी जड़े वी बयान दर्ज होंदेने उना देटे सिगनेचर नहीं किते जान दे एक विखरे किसम दी प्रक्रिया होंदी है जड़ा कोर्ट देविच जड़ उसी बयान दन देओ उस तो जादा एहम जानकारी बहुत से एसे लोग का अंकुल सी जो कि इस मुकदमे दा हिस्सा या उनानों इस मामले देविच विटरनस ही नहीं बनाया गया सी यानि कि योग लोग जो की टेलिविजन दे मौजूद भी सें जिनाने वो इंटर्व्यों लही हैं जसे बेस होते सरदार सिम्रजी सिंग मानों देश दोधा मुकदमा दर्ज किता गया एनिवेज, 2018 दीस कलब आते बाद विच दवारा आजांगे, क्योंकि सीक्वेंस दे विच जदों सी अग्गे बढ़ांगे तब दोजार अठार अठारा तक आना मैं वापस 2006 थे लह चालना है जी टीवी देविच, जी न्यूस देविच मैं ओना देना विच पत्रकार सी, रिपोर्टर था मेरा काम सी, कोर्रोस्पॉंडेंट शैद मैं हुंदा सी होना देना देविच थे, उस वक्त पंजाब दी बीट मेरे कुल हुंदी सी मैं कवर करया करता सी का, बतोर एक ब्यूरो पंजाब देना काम कर रहा सी, साथ एक बहुत सीनियर पदर थे संपादक जो की पंजाब देनाल ही तालुक राख दे सान, जी न्यूस दे, यानि की जड़ा बटा नैशनल चैनल है, क्योंकि ओधी रिपोर्टिंग मेरे कुल ही सी, मैं अलफा टीवी पंजाबी बाद देव अधार टीवाल की है, मैं कहीं जी सब कुछ नॉर्मल है, कैंदेनी वक्षवादा की पोजीशन है, अतवादी की मामले है गेने, तो मैं कहीं तो काम बिलकुल लगपा खतम हो चुका है, उनना ऐसी कोई गाल बात है, ते है नहीं है, तो कैंदेनी किन फेर भी बहुत से जो की खालिस्तान दी गल कर दे सान, तो आज कल किते ने, सो तलवाड़ा दे भी चौया करते सान, जगजी सिंग चोहां जिते होना दा निवास हुंता सी, रहाइश होंदी सी, शिम्रजी सिंग मान साब अपने पिंड सान, तो उनने के भी इनाना मेरी इंटर्व्यू दिली तो आये, कुछ दिना बाद ते उस तो बाद इस सारी इंटर्व्यू लाइनाप होई यां, तकरीबन एक या दो दिन दे विच बिच इस सारी इंटर्व्यू असी सारी यां मुकमल किती हैं, जिस विच की मेन इंटर्व्यूर ते पूरी जरी रिपोर्ट सी, ओ मेरे स इंटेलिजन्स दे आई जी होया करते सन, विर्दी साब जेपी विर्दी साब जिनाद बाद विच देहांत हो गया सी, ओना नल भी तालुकार ठीक सन, तो ओना नल मैं गालबाद किती क्योंकि साड़े संपादक ने आना सी, तो एस सारी जड़े लड़िन दे लाइनाप सन, इंट्रिव्यूस लई, ओन मेरे वलनों ही अंजाम देते गए सन, उस तो बाद साड़े संपादक आन देने, ते मैं फिर ओना देनाल साब तो पहला दिन दी शुरुआत असी फतेगर साब कर दे हैं, तलानिया पिंट सदार सिमरंजी सिंग मान साब दे उथे इंट्रिव्य किती जन्दी है, खालिस्तान दे संदर्व दे विच कई सवाल होना तो साड़े संपादक पुछ देने, ते एंट्रिव्यू दे विच मेरी पुमे का बहुती ना बराबर सी, क्योंकि मेरा काम सिर्फ होना नों कंपनी करना सी, एसकॉर्ट करना सी, लीडरा देला मिलवाना स ते इना इंट्रिव्यू दे अंजाम दुआना सी, उस तो बाद अगला साथा डेस्टिनेशन सी, जग्जी सिंग चुहांड साब असी तलवाडा गए ते उत्थे जाके होना दे रहाइश दे उत्ते है, इसी इंट्रिव्यू दे किते इंट्रिव्यू कंड़ किता, एक बह चुहां इंट्रिव्यू दे दरानों तो पुछागे भी खालस्तान दा चंड़ा जड़ा है, ओ कहो जा होया करदा सी, ते जग्जी सिंग चुहांड कहांड दे ओ देखो ते लेरा रहा है गा, असी बार बैटे से उना दे वेड़े दे इंट्रिव्यू चल रही सी, तो उन अगले दिन असी चंड़ीगड आगे, हैटे पंजाब पुलिस दे विच जेपी बिर्दी साब दे अगली इंट्रिव्यू लाइन आप सी, ते जेपी बिर्दी साब नुमेवी जी में अकसर असी रिपोर्टर लोग अपने संपादक दे आन दी जानकारी दे तो बिर्दी स बहुत एक्साइटेड सान, वी सीनिर पत्रकार देली तो आ रहा है, इस इसी ते गालकरन आ रहा है, तो एक इंट्रिव्यू चाल दी रही, इंट्रिव्यू दो दरान ओही कुछ होया, ओही गलना बाता हुई है, जिस तरीके नाल जगजी सिंग चोहान ने के नमा एक की दो ते चूल दा पया सी है, उदो ते जड़ा मास्ट लगा हुई है, ऐसी फ्लाग मास्ट, ओही बिर्दी साब ने भी शेयर काता हुई, ओ समय दे विच खालस्तान दी था, करंसी भी चाप गई सी, खालस्तान दे मुत्तलक जड़ा पुरा लिट्रेचर सी, इस सारी केंदे भी हाँ, बिल्कूल अवेलेबल है, ते मैं मगादन है, और बहुत फोर्थ कमिंग सी, बहुत एक्साइटिट भी सान, और ने सारा जड़ा मैटिरियल सी, करंसी दे नोट सान, और सारी चीजा मंगा लिया, ते सूपर एक्साइटिट साब ने भी पहुत उनु पूर चलेया होना है, ते उस तबाद एडिटर साब वापस चले गए, आसी अपने कमा काजाँ चला के, विदान साबला सेशन शूरू हो गया, ते उस सेशन दी शुरूवात दुरान ही उजटा प्रोग्राम इनने बनाया सी, अब दे कांटे दा प्रोग्राम बनाया सी, द विदान साबादा, पंजाब इदान साबादा सेशन चल रहा है, क्याप्टन अर्विंदर सिंग मुख्मंत्री सान, प्रकास सिंग मादर लीडर ऑफ उपोजीशन सान, 2006 दे आस पस दी गाल दासरें थोनू, ते उस पक जदो एक प्रोग्राम पर सारित होया, ता ओ पूरी उस वक्त यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट जड़े सन, ओनान उस मीटिंग दे विच या उस पूरे पैनल डिसकरशन दा हिस्सा बनाया गया, उस तो इलावा अजीत डोवाल जो की नैश्टल सेकुरिटी अडवाईजर इस वक्त ने उस वक्त वो जॉइन डिरेक्टर होया और बनी हुई है, तो इस किसम दी जड़ी स्क्रिप्टिंग जड़ों उसनों किता गया, वाइसोवर किता गया, तो जड़ों मैं प्रोग्राम देख्या है, मैं भी शॉक्त सी वी आख की, मतलब किस तरीके नों पेश करता गया, भी ठीक है, गल बात नों के तरीका होंदा ह टेवी देविच पेशकारी देख, सर्टनली ओचीज नों जचाके दस्या जानदा है, एता असी सब जानने हैं, लेकिनों कुछ ज़्यादा ओवर बोर्ड जाके उस पूरी पेशकारी नों किता गया, अब्दा एक एक अन्टे दा प्रोग्राम जिसी बिर किया, जीर्ट ड लाग एक रिपोर्ट चल दी, जगजी सिंग चुहां दी लाग रिपोर्ट चल दी, तो इसकी तरीके दा अदे कंटे दा प्रोग्राम चल लाग दे, अदे कंटे दे, दौरान मेनू बतार, क्योंकि मैं चंडिगर्ड हैड करदा सी, उस पक्ट जी टीवी दी ऑपरेशन्स, मैंनों बहुत सारे फोन आगे विया की चलाता तो उसी बड़ा रोडा पैगा, यह है वो है, सो मैंनों भी फिर थोड़ी चिंता होनी शुरू होई, क्योंकि मैं मैं मैसूशता करता सी, भी चीजहां थोड़ी जादा ओवरबोर्ट जाके करती हैं, यहने साड़े जड़े मे दसीवी सीवी इस वक्त तो गलबाता नहीं है, एनी विच वेस ए मामला वजया ते प्रोग्राम खतम होंदे हैं सारी मैंनों बिर्दी साब जो की आईजी सान, इंटेलिजन्स दे मुखी सान, उना दा फोन आ गया, बिर्दी साब ने मैंनों क्या भी यार, he was very furious, बहुत पिच्छों की गलबात सी, जाहरी तौरते उना नों भी तारां खड़क चुकी हैं सान, फोन आ रहे सान, उन्ते डीजीपी तक मामला पहुंच गया भी आ की होया, ओ तस्वीरा अत्यफाक ना जड़ी खालस्तां दी करंसी और चंडे, लिटरेचर जड़े दखा रहे सान, विर्दी साहब ही तिखारे सान, उन्हों तस्वीरा नों भी चुटलाया जा सकता, जो अपने मुहों कहरे सान, उन्हों भी नी चुटलाया जा सकता सी, तो बहुत एक एंबरेसिंग सिचुएशन विछ विर्दी साफ आज गए। मैं भी इस चीनू मैसूस करदा सी, मैंनू भी थोड़ी दुख हो रहा सी क्योंकि चीजानू पेश करन्दा टांग थोड़ा ओट आफ प्रपोर्शन सी, ब्लो अप करता गया सी गा, संसनी पैदा कर मैं अपने पत्रकारीता दे जर्लिजम दे करियर दे विच खुद इस किसम दी रिपोर्ट्स नहीं किती हैं लेकिन गाहे बगाहे मतलब ऐसी गल्ला माता हुंदियां रही आसान जिस्थे कि सानूवी उस बैंडवागन दे विच होना पेंदा सी क्योंकि ट्रीटमेंट जड बहुत सा टाइम ठीक वी काम कर दे लेकिन बहुत ऐसे मोक्यां देने जदो कि उसी हाइपरबोल दे विच चीजानों लिखया जान दा है ते वही कुछ होया सी इस प्रोग्राम जिस दा ना ही देश द्रो सी जिस दे विची एड़े लेवल दी पेशकारी थे उस वक्त 2006 दे पूरे देश दे विच पह गया हूँ तो समझो भी कि नाशनल चैनल इस किसम दी ख़बर नू नशर कारदा है तो उस तो बाद पूरे देश दे विच तारा खडगी है ते इंटेलिजन्स आई भी तो लेके पूरे पारस सरकार तक किती ना किसी लेवल थे हैरान ज़रूर ह होई होने भी अचानक की होया एकी सिस्टम चलेया ते जॉइंट डिरेक्टर जेटेशन अजी डॉबल ओना दी हाजरी उस प्रोग्राम देविचे उस पैनल डिसक्रेशन देविच ओवी इस पूरे सेंटिमेंट नो अग्या बड़े खराब ने तो इक तमाशा बन गया मनल कि इस देश दो दे परसार नो लेके जी टीवी दी पुमिकानो लेके एक बलंबी चड़ी डिबेट जड़ी है गिया विदानसवा पंजाब विदानसवा देविच होगी क्योंकि मैं उस वक्त मीडिया गैलरी देविच बैठके इस पूरी कारवाई नो देख भी रहा सी मै अधिन उमीद नहीं सी वी एड़ा वड़ा मामला वज जाएगा लेकिन बहुत ताजा ताजा मामला सी पे कैप्टन अमरिंदर सिंग ते परकास सिंग बादल एक दूसरे दे खिलाफ इलजाम ला रहे सान परकास सिंग बादल ने इस मुद्दे नो टेक अप किता विदानस सी जवाब दे विच कैप्टन अमरिंदर दा जवाब एसी वी जड़ी चैनल ने खबर चलाई है ते उना ते जड़े मालक ने थोड़े मुंडे यानि कि सुखवीर बादल देनाल पार्लिमेंट दी लॉब्बी दे विच बैठा कर देने जो भी मैं कह रहा है विदानसाबा दा रिकॉर्ड है तो इस किसम दी गालबात होई तलखी वादगी ते मामले नों लाके बहुत ही तिखा तकरार जड़ी है वेखर नों मिली मुख मंतरी कैप्टन नमरिंदर सिंग सी उना ते दबाए पै गया वी हुने इस मामले ती जांच कराई जाए उच पदरी जांच ह वादी उस दे विच बहुत शीने जर्नलिस सी ओके एरके खड़के भी है किमे होया रिपोर्टिंग की ने किती पूरा मामला की सी अजीत डवाल उत्थे की कार रहा सी जुरूर बहुत वड़ी जनसी हैं दी बहुत वड़ी साजिश है बहुत वड़ी व्योंत बंदी दे त विवस्ता हों दी सी जिस विच की अलग लग लवलते कई एडिटर हूं दे संते ओ सारे एडिटर देविच एक तो वदके कुछ कार रदखान दी जड़ी होड़ लगी रह्ए होडगी रहन दी लिए साथे कंसर्ण सम्पादक साप्सान ओ नमे नमे ताजे ताजे ड़े बड़ी वड़ी साजिश है, अच्छा क्योंकि मैं सब कुछ और्गनाईज करा रहा है, मेरे सामने सब कुछ हो रहा है, सो मैं कि वे मानलमाव यह दे पिछे बहुत वड़ी हैं साजिशांसान, क्योंकि जे मैं चार लीडरा ने ना दसे अपने संपादक साबनों ताहीं होना कुल गए, उनने गालबात किती थे, उने इतिफाक संसारे, जड़ा जगजी सिंग चो आनने उत्ते इशारा किता थे, खालसा राज़दा चंड़ा लहरा रहा रहा है, उनने एही खालस तांदा चंड़ा होया क जड़ा सी, हलाँ कि गल्द सी, सई सी सानों नहीं पता सी, लेकिन उनने कैती ऐसी गाल माल ली थे, टीवी चैनल ने चलाती हो ली गाल, इसी तरिके ना जए भी बिर्दी साब देना गाल बात ही होनों जड़े उनना देवालों करंसी दे नोड समने लेके आना, उसारी इशू बनाया गया, उन एड़ा पंबल पूसा पे गया है, मामला एड़ा उल चुका सी, ते दे पिछे अड़ी वड़ी वड़ी यां साजशा थी, देड़ी बू सी, ओ सब नो आरी सी, मीडिया तो लेके पॉलिटीशन नो, खेर लेके कारवाई होई, ते मामले दे वीच F.I.R. रेजिस्टर कार ली गई, F.I.R. फातेगड़ साब रेजिस्टर होई, उस दे विच सेडिशन ते देश दो दे मुकदमे धरज कारते के, सिमरजी सिंग मान दे खिलाब, जगजी सिंग चुहान दे खिलाब, बतार विटनस मेरे कुल पुलिस ने, पुलिस ने अपन पहुंचे, फिर तुसी जगजी सिंग चुहान कुल किन्ने वज़े पहुंचे, किन्ने लोग सी, किन्ने कैमरामें सी, पूरा कुरू दी, पूरी डिटेल सी, जो यह वी चीज़ां बंदियां सी, थोड़ी अपनी कीपू मिखा सी, ते मैं उन्होंनों सारी चीज़ां दास् कोई भी गालबाद भी देशद्रो सी, देशद्रो नहीं सी, खाले स्तान्दा की मुद्दा सी, एक कोई गालबाद ना ता मेर तो पुछी गी ना मैं दसी, तो वो पूरा मामला उत्थे, लगपक खतम हो गया, ए मामले दे विच बाद दे विच चाराज होई थोड़ी करता गया, इदे मामले विच कोई भी गवा नहीं बनाया गया, ना ता अजीत डोबाल नो गवाया बनाया गया, जो कि उस पैनल दे विच बैठके बोल रहे सन, ना ही युनिनिन मिनिस्टर आफ स्टेट फॉर होम जड़े सन, उना नो उना तो कोई पुछ गिच किती गी, ना ही किशोर अजवानी जड़े की उस शोदे एंकर सन, जिना दा ना वी शुरुआती फैयार दे विच आ रहे सी, ना उना नो इस मामले दा गवा या कोई विटनेसमन आया गया, जिड़े सटे संपादक सन, जिना दा कि मैं पूरा बहुरा वी पुलिस नो देना पया सी, उना दा भी ना इस पूरे मामलेज किते नी सी, लेड़े के साल दो हजार स्टाना दा आन्त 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 है, दो हजार अठाना दे आसपास, मैंनो दो समन रिसीव हुए, फटेगर साथ दी अदालत वलनों, जिस विच की मैंनो बतार एक एहम विटनस देता और गवाही देन नी बुलाया गया, ते काफी सक्त समन सन, क्योंकि इस दे बिचे समझ विच आ रहे हैं सी, भी समन नो इगनोर नहीं किता जा सकदा, तो नो अदालत विच जाना पैगा, तो मैं अदालत विच पॉंचया, अपने वकील साहबांदे नान, अमरदीप सिंग तार जो कि उनने खालस्तान दे संदर विच जी टीवी दी साल 2006 दी उस इंटर्वी विच दिता, जो कि मैं खुद कंड़क नहीं किती सी, ओ दे विच सब तो एहम गवा मैं सी, और चश्मदीद भी मैं ही होंगा, जो भी सी, तो मैं हरान सी, ओ दे विच किसी होर भी शक्स दा ना जो ओ पूरी जड़ी गालबाद सी, ओ अदालत दे विच मेरी गवाही जड़ी है, ओ मैंनों दुबारा देनी सी, मैं ओ गवाही नों दुबारा देता, सिम्रजी सिंग माननों देश द्रोही साबत करन, दिली कौफी जोर अदालत विच लगा सी, लेकिन ओ जोर एना नहीं स क्योंकि सरकारा ने इस मामले नों अगले तकरीबर बारा साल बहुत टेले मथे तरीके नाल लेया, ते लगदा सी एक उपचारिक था, फ़र्मैलेटी मातर है जड़ी की किती जारी है, जो कि सिम्रजी सिंग मानन देनाल ता सत्तर तो बात हुर मुकदमया दे विच भी रही बाचदे सन, सो मैंनू जड़े बयान दखाया गए मेरे बयान सन नहीं, क्योंकि पुलस वाले ने अपने तरीके नाल लेखे बयान या मेरी जो जानकारियों नों करे दित्ती गई सी, वैसी कि में इंट्रिव्यूस नों कंड़किता, उसी नों होना ने बेस जा बनाके कैसा बयान त्यार का रख्या सी, जो कि मेरा बयान नहीं सी, बेसिकली, ति मैं उस बयान नों अपना मनन तो अदालत देविच इनकार करता, जड़े वकील सी, जड़े पबलिक प्रोसिक्यूटर सन होना ने, मैंनू कहा भी, इट मींस भी तुसी होस्टाइल हो रहे हो, मैंनू थ फोड़ा आइडियता सी भी होस्टाइल हो, हौस्टाइल मैं के वे हो रहे हैं जड़े मेरा बयान, नहीं कोई दिता होएं, उस बयान नों दी तस्दीख होएं, उस बयान ते मेरे जाता हस्ताकर हो जो कि अदालतां देविच पुलस दे दाएख न के वे वैनाउते अक्सर तो उस तो मैंनू किवे मुक्रिया हुए जस्या जा सकता है। उस केश दे विच जी टीवी कोई भी मैनेजमेंट शामल नहीं सी जिस चैनल ने प्रोग्राम परसारत किता सी जिसुते के डिवर डिफायार दर्ज सी और बाराँ साल तो खड़ी सी तो उधा एक वी जड़ा जड़ा ओफिशल जी टीवी दा इस मुकदमे दे विच पार्टी लेकिन ओजड़ा बयान सी जिस वीच किया कैसे भी थोड़े सावनाले एद्दा इदा काल होई है यानि कि लगपाग ओली स्क्रिप्ट जेडी की उस प्रोग्राम दे विच रात शमी साथ पज़ेड़ा प्रोग्राम चलता है ओदे वीच जड़ी स्क्रिप्ट लिखी गई अदालत दे विच मैं होस्टाइल टर्न कर गया तकनिकी टर्म्स दे विच ते मामला जड़ा केसी उगर गया सिंबरंजी सिंग मान साब एक होर मुकदमे विच देशद्रो दे सेडिशन दे चार्जिज दे तहत ओ इस मामले बरी हो गए यानि की बाहिजद बरी हो गए तो गवजे तक्रीबन सब्तर मामना ज़िच सिंग मान साब भाईजद बरी होए ने सेडिशन दे चार्जिज दे चार्जिज दे चार्जिज जदो भी खालेस्तान दी गाल परी हो गए तो इससारे मुकदमे एक तो बाद करके टुट दे चले गए गए गिरदे चले गए उना पूरी कहानी सी, इसकेश देविच साड़े जड़े संपादक साब संथ में बहुत लोग जानना चांथे हों के ना तक हैर मैं नहीं लागा, एक बहुत इरिस्पेक्टेबल फिगर ओ आज भी है के ने, मैं बहुत रिगार्ड कारदा होना दा, लेकिन ओना नो भी स्ता व्यक् कानून विपालना करन वाली एजंसियां, लौ एंफोर्स्मेंट एजंसी जड़ियां है गया, अदालता है गया ने, यह जड़े प्रॉसिक्यूशन दा पाक है, ओ किनने टिल्ले तरीके ना काम कारदा है, क्योंकि मैं हरान सी भी बारा साल बाद मैंनू एक ऐसे चक्स लिडिया ने अपनी लीक तो टाप के कैसी संसरी खेज रिपोर्ट बनाती सी, लेकिन उस दे विच भी जे मुकदमे करने हैं, जे एफ़ायार जिस्टर करनी हैं, जो की दबादे हेट कितियां जानी हैं सी, क्योंकि विदान साबादे विच मुद्दा उठया हुया ऐसी, प आरा साल बाद ओजडी एफ़ायार गिर गई, सतर एहोजिया होर एफ़ायार गिर चुक्याने, जो सोचनली हैं, अपना मजबूर होने भी जदों कोई भी खालस्तान दी गालकारदा है, कोई भी ऐसी गालकारदा है, सेडीशन दे फिर मुकदमे अदा या इना केसां दा मतल से ऐसे अंगिनत केसां दी कहानी हैं, जदों की पुलिटिकल दबा दे चाल दे केस रिजिस्टर कर ले जान दे ने, अदालतां दा समा खामखासी बरबाद हुंते देख्यां, बारा बारा साल तुसी मनों बारा साल अदाल दे वी चो केस रोड़दा रहा, तो केस दी जदो पैरवी हुई, मैं दो तरीकां ते गया सी, अखिरी दो तरीकां जिस दे वीच की एक उदी वीच मैंनों टक्निकी दोहरते होस्टाइल करार देता गया थे, उस तो पहली एक जड़ी मेरी फेरी सी, उस दे वीच ओ सीडी जडी सी, उस दो प्ले आउट किता गया, अदालत किती गयी सी, so I was never a part of that report, हलांकि उसनो facilitate मैं जरू करवाया सी, so इस तरीके दा लंबा चड़ा कानूनी चाराज होगे, दे वीच तमाशा खड़ा होया, ते बात दे वीच निकला कुछ भी नी, सिम्रजी सिंग मान देना ले अकसर हो रहा है, सतर केसां वीच हो चुका है, so स सोचना पहना है, सोचन दी लोड है, मीडे दे पक्खों था, मैंनों बहुत दे वीच लेसंस मिले, खामखा जदो असी चीजानों सेंसेशनाइज करन दी कोशिश करते हैं, हलांकि मैं था उस पक्त भी रेजर्वेशन सी, लेकिन मेरा काद दोड़ा नहीं सी, मैं अपने सामखा जरूद नालो जादा वदा चड़ा के दासना, कदे वी किसी सिट्टे थे किसी कालबा तो नहीं पचानदा, ये मेरा व्यक्ति का तजर्बा जरूर कहनदा है, सो आज दा वीडियो एथे तक किसी से इस तजर्बेनों मैं सांजा करना सी, सो मीडिया दीक रिपोर्ट सा तो नहीं दिल्चस्पी लगा हुएगा ते अजी है इतकिस से लेके मैं वीकेंड ते आननी कोशिश करांगा और बहुत से इंट्रस्टिंग अला बाता ने मतला जो की सिस्टम दे वीच की कमिया कामिया ने सानू उननों एक दूसरे पक्खों समझन प्रती उननी समझ बन आन्दे प्रती मददगार साबद हुंदियाने सो एही कोशिश सी ते आनाले समय दे वीच भी सड़ी रिपोर्ट देनाल तुसी जुडे रो रितेश लखी आनप्लाग देनाल बहुत बहुत तान्वाद इस रिपोर्ट नू बेखन ले भी इखोर रिपोर्ट लागे चेती हज़र हमागा